हेलो दोस्तो तो कैसे आप लोग तो दोस्तो मैं वापिस सहाज जरू यार हिपप की न्यूस के साथ तो दोस्तो आज भी बहुत सारी और बहुत इंटरस्टिंग न्यूस है तो वीडियो एक दम एंट तक देखना तो बिना टाइम वेश करें शुरू करते है वीडियो दोस्तो पहली न्यूज यार रफतार की तरफ से आ रही है तो दोस्तो यार कुछ दिनों पहले रफतार ने एक स्टोरी डाली तो दोस्तो जैसे की स्टोरी में दिख रहा है कि रफतार यार MTV हसल के सेट पे हैं और वो यार सेट कर रहे है पूरा और उनके साथ में राजा कुमारी भी है तो यार इससे पता चलता है कि यार बहुत जल्दी शो आने वाला है और हाँ उपर लिखा तब वी आर रेड़ी तो मतलब यार होने वाला है बहुत जल्दी तबहाई तो वेट करो यार तो यार अब अगली न्यूस की तरफ बढ़ते हैं तो यार बाटशन है आज दिन में एक स्टोरी डाली मैं आप लोग को दिखा देता हूं यार यार बाटशन नेप वीडिया उट करा आप लोग को दिखा देता लोह तो यार जैसे कि आप लोगों को पता चली गया होगा कि बाट्शा का बहुत जल्दी यार सिंगल ट्रैक आने वाला है और बहुत जल्दी क्या यार 10 जूलाई को आने वाला है जिसका नमें पागल बाई बाट्शा तो यार देखते हैं गाना कैसा होगा सिंगल ट्रैक बहुत दिनों बाद बाट्शा का रिलीज हुआ है वैसे तो रिलीज होई गया था कुछ दिनों पहले ग्रेंट फादर पर यार वो एकदम कमर्शल नहीं था और ये में को कमर्शल लग रहा है तो देखते यार ट्रैक आने पर पता चलेगा कि क्या चीज़ बनी है तो अगली न्यूस के तरह बढ़ते हैं तो अगली न्यूस यार विसल की तरफ से आ रही है तो अगर आप लोग विसल को नहीं जानते तो विसल यार एक पंजाबी रैपर है और यार उन्होंने एक स्टोरी डाली नीड़ फीमेल रैपर हैश्टेक, ट्रांस ट्राक, स्वैग, विशल, फीचरिंग, तो हैब विसल एक female rapper की तलाष्ट में है, तो हैब कोई rapper यह देख रही है, जो कि female है, तो हैब कांटेक्ट कर सकती है, विसल से, अगर उनको आपका track पसंद आया, आपकी rhyming या फिर आपका style पसंद आया, तो यार विसल के साथ फीचर काने का आप लोगो मौका मिल सकता है उनके next track में तो विसल फीचर फू ट्राय कर लो अगर कोई female rapper देख रही है तो यार अगली news की तरफ बढ़ते हैं तो अगली news आर ओम प्रकाश मिश्रा की तरफ से आ रही है तो दोस्तो यार आज ही आर ओम प्रकाश मिश्रा ने एक स्टोरी डाली मैं आप लोगो दिखा देता हूँ हाई गाईज न्यू सॉंग हैश्टेक टेकल अलकार टीजर रिलीजिंग टुडे वन पीम तो यार इनका टीजर अभी तक मतलब आउट हो चुका होगा क्योंकि यार ये मैं वीडियो रात को बना रहा हूँ और ये स्टोरी सुबह हाई थी तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो जाके देखो यार और बताना की कैसा लगा यार शाहिएद कुछ उवीड़े नहीं है इनसे पर अगर आप लोग इनके फैन हो तो यार जाके देखो और शाहिएद की अच्छी चीज हो सकती है तो यार अब अगली नीउस की बढ़ते हैं तो अगली नीउस हैर काली डेनाली म्यूजिक की तरफ से आ रही है वहीमियाँ जो कि यह एकदम फेक निउस है कर्ली ने खुद अनॉंस कर दिया है कि ऐसा कोई गाना नहीं आने वाला है जिसमें जैज्टी के साथ में वहीमिया दिखेंगे एकदम फेक निउस है आप लोगो बता रहे हैं कि यहले जो ना फैक फेको पेज़ेस को और सिफ फाल लड़की को बोल रहे हैं और एक तरीके से मजाख उड़ा रहे है तो यह उसके बाद से जो स्टोरी थी वो किसी बंदे ने स्क्रीन शॉट लेकर को सेंड कर दी और यह लिखा नीचे प्लीज अन्ब्लॉक चैन के प्रॉमिस ही नवर डिस यू अगें और यार उसके बाद से उसका रिप्लाय भी दिया कितने चूतियों हो तुम तो यह इससे सीधर पता चलता है यार कि घंटा कुछ वरक नहीं पड़ता किया चैन के क्या करें उनके बारे में वह ब्लॉक की रहेंगे उनके आईडी से और शायद में को लगता है कि अब अगर माफी भी मांगते है र पर में को नहीं लग रहें कि कुछ ऐसा होगा तो देखते हैं वह तो आगे की चीज़ है जैसा भी होगा मैं आप लोग को जरूर बता दुगा तो अगली ने चांब की तरफ से आरिया तो पहला गाना जूस करने मैं मसाला चांस बाइड्रो संग रैड लायन संग एन के शत तो जैसे कि मैंने कुछ दिनों पहले आप लोगों को रिपोर्ट करा था कि या दिनो जेम्स का कोई सा गाना आने वाला है और वह बहुत यूनिक कॉंसेप्ट पे तो जो गाना था वह रिमेक था गर्ल्फरेंड का मतलब 2.0 गर्ल्फरेंड 2.0 अगर आप लोगों ने सुना गर्ल्फरेंड पुराना वाला डिनो जेम्स का जिसके बाद से डिनो जेम्स एकदम पॉपुलर हो गए तो उनका फॉर्स सॉंग था तो यार उसी का यह सेकेंड वर्जिन है मतलब पार्ट टू है तो यह यह लिरिकल वीडियो है अगर आप लोग इंटरस्टेड हो तो जा तो यार परधान का गाना आ रहा है गाना जो लीक हुआ था यार उनका तनहा के बाद से तो उसकी तो अभी कुछ खबर नहीं कि क्या हो रहा है अभी ओफिशली रिलीस होगा की नहीं होगा पर हां उनका दूसरा सिंगल ट्रैक आ रहा है जिसका नहमें अकड तो अगर आप तो मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई